जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, सितंबर का महीना ग्रहों के फेरबदल की दृष्टि से या ग्रहों की दृष्टि से बहुत ही अहम रहने वाला है, क्योंकि ये एक ऐसा महीना होगा जिसमें सभी नौ ग्रह किसी ना किसी तरह से फेरबदल यानी कि राशि परिवर्तन करने वाले हैं। और जब नौ ग्रह राशि परिवर्तन करेंगे तो उनका प्रभाव भी सबसे अधिक इस महीने में देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि के लोगों के लिए ये सितंबर का महीना ग्रहों की दृष्टि गोचर से किस तरह का प्रभावशाली आपके ऊपर रहेगा, आपकी आर्थिक स्थिति कैसी होगी, आपका कार्यक्षेत्र कैसा होगा, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन, दाम्पत्य जीवन, आपकी नौकरी, दुकान, व्यापार और वीडियो के अंत में जानेंगे कुछ खास उपायों के बारे में। तो वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल का आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस सितंबर माह में शुरू से और अंत तक ग्रहों का राशि परिवर्तन होता रहेगा और कुछ ऐसे परिवर्तन होंगे जो बेहद अहम होते हैं, ज्योतिषीय घटना में बहुत अहम माने जाते हैं। अगर शुरुआत से ही बात करें तो शुक्र के राशि परिवर्तन से इस महीने की शुरुआत होगी, क्योंकि एक सितंबर को ही शुक्र का गोचर होगा जो कर्क राशि में होगा। उसके बाद दो सितंबर को बुध का गोचर होगा। उसके बाद दस सितंबर को मंगल ग्रह जो कि मेष राशि में अपनी राशि में बैठे हैं वहां वक्री हो जाएंगे। उसके बाद तेरह सितंबर को गुरु मार्गी होंगे जो कि वक्री चल रहे थे अपनी धनु राशि में और वहां वो मार्गी हो जाएंगे। सोलह सितंबर को सूर्य का गोचर होगा। सूर्य सिंह राशि अपनी राशि में चल रहे थे और अब आपकी राशि में आ जाएंगे, यानी कन्या राशि में आ जाएंगे। और वहीं इस महीने का जो सबसे महत्वपूर्ण गोचर है वो है राहु और केतु का। तेईस सितंबर को राहु और केतु राशि परिवर्तन करेंगे और आपके नवम भाव और तृतीय भाव में सक्रिय अवस्था में रहेंगे। बुध एक बार फिर से राशि परिवर्तित करेंगे तेईस सितंबर को। शुक्र एक बार फिर से राशि परिवर्तित करेंगे अट्ठाईस सितंबर को और उनतीस सितंबर इस महीने का अंतिम राशि ग्रह का गोचर होगा जो कि शनि का गोचर है। ये भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण गोचर है क्योंकि शनि जो है वो वक्री चल रहे थे और शनि इस महीने के अट्ठाईस सितंबर को मार्गी हो जाएंगे अपनी मकर राशि में। चंद्रमा की अगर देखें तो चंद्रमा हर ढाई दिन में अपनी राशि परिवर्तित करते हैं। तो इस तरह से नौ के नौ ग्रह राशि परिवर्तन करेंगे और इन सभी का जो प्रभाव है वो कई तरह से आपके जीवन पर पड़ेगा। और देखिए, जब इतने सारे ग्रह राशि परिवर्तित करते हैं तो उनका जो निष्कर्ष निकलता है वो ठीक ठीक निकालना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है। लेकिन यहाँ पूरी कोशिश करेंगे कि आपके लिए इस महीने को किस तरह से लाभदायक रह सकते हैं, किस महीने से इस महीने में क्या क्या सावधानियां बरतनी है, वो सब कुछ आपको बता सके।
तो चलिए शुरू करते हैं कार्यक्षेत्र से। इस दौरान आपके कार्यक्षेत्र में आपके भाई बहनों का सहयोग आपको मिलेगा और आप अगर बिजनेस करते हैं, व्यापार करते हैं, तो वहाँ उनका सहयोग आपको ज़्यादा प्राप्त होगा। इस दौरान कुछ अहम फैसले आप लेंगे, कुछ अहम निर्णय आप लेंगे, जिन्हें आप सोच विचार कर लें, जल्दबाजी में बिल्कुल भी ना लें। अगर आप नौकरी करते हैं, नौकरी पेशा हैं, तो नौकरी बदलने के बारे में अगर आप सोच रहे हैं तो इस संदर्भ में आपको कुछ थोड़ा सा सोच विचार जरूर करना चाहिए। जल्दबाजी में किसी भी फैसले को ना लें। जल्दबाजी में किया गया फैसला लाभकारी नहीं होगा। इस दौरान आपके सहकर्मी आपका साथ देंगे और उनके साथ बेहतर रिश्ते होंगे। नौकरी करने वाले लोगों को कुछ लोगों की मदद जरूर मिलेगी। वो आपके सहकर्मी भी हो सकते हैं, आपके बॉस भी हो सकते हैं। इस दौरान आपको कहीं बाहर से नौकरी के अवसर मिल सकते हैं। अगर आपने कहीं नौकरी के लिए अप्लाई किया हुआ है तो वहाँ से गुड न्यूज़ आपको देखने को मिल सकती है। अगर व्यापारियों की बात करें तो व्यापारियों के लिए ये समय बहुत अच्छा है और ख़ास तौर से डेली इनकम वाले लोगों के लिए इस महीने में कामयाबी की कोई कसर नहीं रहेगी, ग्राहकों की कोई कमी नहीं होगी और ये महीना आपके लिए आर्थिक रूप से आपकी स्थितियों को बेहतर बनाने वाला है। नौकरी पेशा लोग भी इस महीने में अपनी मेहनत के दम पर अधिकारियों को खुश करने में सफल रहेंगे। आपके काम के चलते आपका बॉस भी आपकी तारीफों के पुल बांधता हुआ नजर आएगा। तो बहुत शानदार ये महीना आपके लिए रहेगा। कार्यक्षेत्र की दृष्टि से तो हर कार्य में आपको उपलब्धि मिलने वाली है। और अगर आर्थिक दृष्टि से देखें तो इस दौरान अगर आपका कोई आ, इस समय अवधि में आपको कोई ऐसी चीज़ आपको मिल सकती है जो आपने कभी उधार दी हो, वो आपको वापस मिल सकती है। कोई ज़मीनी कब्जा मिल सकता है। इस दौरान थोड़ा सा संयम ज़रूर बरतना होगा। अगर कहीं तनातनी का माहौल दिखता है तो उससे थोड़ा सा अवॉइड करें, क्योंकि मंगल जो वक्री होंगे वो उनका प्रभाव जो है वो नकारात्मक हो सकता है। नौकरी पेशा लोगों को अगर सैलरी को लेकर कोई परेशानी चल रही थी तो इस दौरान आपकी ये जो परेशानी थी ये आपकी खत्म हो जाएगी। आपके मित्र आपका सहयोग करेंगे। मित्रों से परामर्श किसी चीज़ का लेना चाहते हैं तो ज़रूर लें। इस महीने में आप धन को संचय कर पाने में सफल होंगे, यानी धन की बचत भी आप कर पाएंगे और अच्छी खासी बचत कर पाएंगे। तो आर्थिक दृष्टि से ये महीना कन्या राशि के लोगों के लिए बेहद अच्छा रहेगा। घर परिवार पर इस दौरान धन खर्च भी होगा। अगर कोई आप ज़मीन खरीदना चाहते हैं, अगर आप अपने लिए घर बनाना चाहते हैं, घर लेना चाहते हैं, लोन के लिए आवेदन करना चाहते हैं, तो आपने अगर लोन के लिए आवेदन किया हुआ है तो बहुत अच्छा है, वरना इस महीने में आप लोन का आवेदन भी कर सकते हैं। तो अपनी सभी कागजातों को आप तैयार रखें।
अगर हो सकता है आपका लोन का जो लोन है वो एक बार रिजेक्ट हो गया हो तो दोबारा तैयारी करें, दोबारा शुरू करें, इस महीने आपकी ये इच्छा भी पूरी हो जाएगी। तो आर्थिक दृष्टि से भी ये महीना आपके लिए अच्छा रहने वाला है। प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन की यदि बात की जाए तो प्रेम संबंध ये महीना बहुत शानदार रहेगा। इस महीने में थोड़ी बहुत मेहनत करने के बाद ही आपको प्रेम आपके लिए परवान चढ़ेगा। इस समय अपनी बातों को आप उनके सामने खुलकर कह पाएंगे, अपनी बातों को स्पष्ट करके चलेंगे। और अगर शादीशुदा लोगों की बात करें तो स्वास्थ्य का थोड़ा सा ज़रूर ध्यान रखना है, लेकिन हर तरह की समस्या का समाधान अपने जीवन साथी के साथ मिलकर आप निकाल पाएंगे। इस दौरान एक दूसरे का ख्याल आपको ज़रूर रखना है और अगर आप अभी तक सिंगल हैं तो इस समय विवाह के प्रस्ताव भी आपके लिए आ सकते हैं। प्रेम जीवन की बात करें तो इस समय अपनी माता के साथ आप किसी तीर्थ स्थल पर जा सकते हैं या आपकी माता किसी तीर्थ यात्रा के जाने के लिए इच्छा जता सकती हैं। ऐसे में उनकी इच्छा को पूरा करना आपके लिए धन खर्चा कराएगा। पिताजी को कार्य के संबंध में कहीं दूर यात्रा पर जाना पड़ सकता है। अगर आपके बच्चों की बात करें तो बच्चे इस समय अपनी पढ़ाई में बेहद अच्छा करेंगे। पढ़ाई के लिए, शिक्षा के लिए ये महीना अच्छा है। इस दौरान ज़रूरत पड़ने पर आप उनकी मदद भी करेंगे उनकी शिक्षा में। और इस दौरान देखिए, जो जीवन में कठिनाइयाँ थीं उनको आप पूरा करते हुए नजर आएंगे। घर का वातावरण पूरा महीना अच्छा रहेगा। घर परिवार में सुख और शांति बनी रहेगी। ऐसे में सबसे बेहतर होगा कि आप अपने परिवार के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय व्यतीत करें। स्वास्थ्य की बात अगर करें तो इस समय अपने स्वास्थ्य का ज़रूर ध्यान रखें। आपको कमर के निचले हिस्से में अगर कोई परेशानी है तो वहाँ गंभीर समस्या हो सकती है, तो ध्यान रखना है। और अगर आपको डायबिटीज़ वगैरह है तो उसका स्तर को आपको ठीक से रखना है ताकि कोई खतरा ना बने, कंट्रोल रखें उसको। इस समय आप अपने आप को व्यायाम के प्रति ज़्यादा डालने की कोशिश करें, व्यायाम समय पर आप ज़रूर करते रहें। अब हम बात करते हैं उपाय के बारे में। तो देखिए, इस समय आपको प्रतिदिन सूर्योदय के समय सरस्वती वंदना ज़रूर करनी चाहिए, ये आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।